Good day to all of you. क्या आपको याद है कि आपने पिछली क्लास में क्या सीखा था? आपने स्टैंडर्ड टूल और कुछ फ़ॉर्मूलाओं के बारे में सीखा था। आइए अब आज की क्लास को शुरू करने से पहले पिछली क्लास का रिवीजन करते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर कौन कौन से ऑप्शंस को रख सकते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार में आप मेन्यू बार के उन सभी ऑप्शंस को रख सकते हैं जिनका आप सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि स्प्रेडशीट के अंदर रो और कॉलम की अधिक से अधिक संख्या कितनी होती है? स्प्रेडशीट के अंदर रो की कुल संख्या दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होती है। स्प्रेडशीट के अंदर कॉलम की कुल संख्या एक हज़ार चौबीस होती है। यह सभी आपके सॉफ्टवेयर के वर्जन के अनुसार बदलती रहती हैं। क्या आप जानते हैं कि सीट के नाम को बदलना हो तो कैसे बदलेंगे? सीट के नाम को चेंज करने के लिए आप फॉर्मेट टूल के सीट विकल्प के सब मेन्यू पर जाकर रीनेम विकल्प के द्वारा उनके नाम को चेंज कर सकते हैं अथवा सीट लिखे हुए ऑप्शन जो कि स्टेटस बार के ठीक ऊपर होता है, वहाँ पर आपको उस सीट पर दो बार क्लिक करना होगा। अथवा राइट क्लिक करके उसके बाद आप रीनेम कर सकते हैं। अगर आपको अपने सीट की जगह बदलनी हो तो कैसे बदलेंगे? आप अपने सीट को दो तरीके से मूव कर सकते हैं। पहले, पहला तरीका आप अपने उस सीट पर राइट क्लिक करके जिसे आप मूव करना चाहते हैं, उसके बाद आप मूव सीट के ऑप्शन को सेलेक्ट करें। और दूसरा तरीका आप मेन्यू बार के एडिट मेन्यू के सीट सब मेन्यू पर जाएँ। उसके बाद आप मूव कॉपी ऑप्शन को सेलेक्ट करें, जिससे कि आप अपने सीट को मूव कर सकते हैं। अगर आपको अपने डेटा को ए से जेड क्रम में रखना हो तो क्या करेंगे? इसके लिए आप सॉर्ट असेंडिंग विकल्प का उपयोग करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने पूरे डेटा को सेलेक्ट कर कर लेंगे, जिससे आपको ए से जेड में रखना है। क्या आप बता सकते हैं फोर, सिक्स और टेन का एलसीएम निकालना हो तो क्या करेंगे और एलसीएम निकालने पर कितना नंबर आएगा? इसके लिए आप एलसीएम का फॉर्मूला उपयोग करेंगे, जो कि इक्वल टू एलसीएम, फिर इन नंबरों को सेलेक्ट करके फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, जिससे आपको हिंदी में लघुत्तम समावर्तक कहते हैं। जब आप इन तीनों नंबरों को एलसीएम निकालेंगे तो इसका आंसर सिक्सटी सिक्स ज़ीरो नंबर आएगा।
स्प्रेडशीट में आप किसी नंबरों के आगे डॉलर, रुपी और भी अलग अलग प्रकार के करेंसी के सिंबल को कैसे लगाते हैं। आप किसी कॉलम अथवा रो में प्रतिशत, डॉलर, दशमलव इत्यादि के व्यू में देखना चाहते हैं तो आप नंबर फॉर्मेट के विकल्प का उपयोग करेंगे। क्या आप जानते हैं जीसीडी का उपयोग क्यों करते हैं? जीसीडी फॉर्मूला की मदद से आप ग्रेटेस्ट कॉमन डिवीजर वैल्यू को निकाल सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नंबर दिए गए हैं, इनमें से सबसे कॉमन नंबर कौन से हैं जिसे कि सभी को डिवाइड कर सके, इसके लिए जीसीडी फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन करें। आज की क्लास में आप सभी फाइल और एडिट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे, जैसे कि send property, templates, paste special, sheet, delete, manual break इत्यादि। और इसके साथ साथ कुछ फॉर्मूलाओं के बारे में सीखेंगे। आप सभी स्प्रेडशीट के अंदर डेटा को टाइप करें। आइए सेंड ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं कि सेंड ऑप्शन से क्या होता है। क्या आप बता सकते हैं सेंड ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? सेंड ऑप्शन की मदद से आप अपने स्प्रेडशीट की फाइल को किसी दूसरे यूजर को सेंड कर सकते हैं। सेंड ऑप्शन के माध्यम से सेंड करने के लिए आपके पास आउटलुक पर अकाउंट होना जरूरी है। बिना अकाउंट के आप दूसरे यूजर को कोई डॉक्यूमेंट सेंड नहीं कर सकते। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि डॉक्यूमेंट को कैसे सेंड करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सेंड ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। सेंड ऑप्शन से क्या होता है। सेंड ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे यूजर को आप सेंड कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले फाइल मेन्यू पे क्लिक करें, फिर सेंड विकल्प को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आपको अलग-अलग प्रकार के ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, document as email, document as open office spreadsheet, email as Microsoft और पीडीएफ। हमने डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन को सेलेक्ट किया। जैसे उस पर हमने सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं ये आउटलुक के साथ आउटलुक ओपन हो गया, क्योंकि ये अकाउंट जो ये सिस्टम है आउटलुक के साथ लिंक्ड है। यहाँ पे टू में जिस यूज किसी भी यूजर का आप ईमेल आईडी टाइप करें जिसे आप इसे सेंड करना चाहते हैं, फिर सेंड बटन पे क्लिक कर दें। अगर इंटरनेट कनेक्शन और आउटलुक पे अकाउंट है तो ये डॉक्यूमेंट दूसरे यूजर पे चला जाएगा। अगर आपका अकाउंट कनेक्ट नहीं है तो ये सेंड नहीं होगा। क्योंकि हमें इसे सेंड नहीं करना है इसीलिए हमने इसे यहाँ से क्लोज कर दिया।
इसे सेव करने का ऑप्शन पूछ रहा है, मैं सेव नहीं करना, नो पे क्लिक कर दिया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो इस प्रकार से आप सेंड ऑप्शन की मदद से अपने डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे यूज़र को आप सेंड कर सकते हैं। आइए अब फ़ाइल मेन्यू के प्रॉपर्टी विकल्प के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन से क्या होता है? प्रॉपर्टी ऑप्शन की मदद से आप स्प्रेडशीट की फ़ाइल के बारे में जानकारी ले सकते हैं, जैसे कि आपने फ़ाइल को कब सेव किया था, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट डिटेल्स जैसे कि कितने पेज नंबर हैं, कितने वर्ड हैं, कितने पैराग्राफ हैं, फ़ाइल का साइज़ कितना है इत्यादि, ये सब जानकारी ले सकते हैं। क्योंकि प्रॉपर्टी के बहुत से ऑप्शंस होते हैं जैसे कि जनरल, डिस्क्रिप्शन, सिक्योरिटी, स्टैटिस्टिक्स। आइए अब वीडियो की मदद से सभी ऑप्शंस का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से प्रॉपर्टी ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। प्रॉपर्टी विकल्प से क्या होता है? सबसे पहले फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करें, प्रॉपर्टीज पे क्लिक करें। जैसे आप प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सबसे पहले यहाँ पे by default general option select होता है। जनरल ऑप्शन के अंदर कुछ ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। ये आपको बताएगा कि आपकी फ़ाइल सेव है या नहीं। जैसे आप वीडियो में देखते हैं यहाँ पे अनटाइटल लिखा हुआ है, मतलब ये फ़ाइल सेव नहीं है। फिर ये टाइप दिखाएगा कि इस तरीके के आपका डॉक्यूमेंट है, ये स्प्रेडशीट की डॉक्यूमेंट है। लोकेशन यहाँ पर अभी अननोन आ रहा है क्योंकि ये फ़ाइल अभी सेव नहीं है। अगर हम सेव करते हैं, जिस लोकेशन पे भी सेव करते हैं तो उसकी लोकेशन यहाँ पे दिखाता। Created date, modified date, display, signature, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाता। लेकिन ये फ़ाइल सेव नहीं है, इसलिए अभी इस ऑप्शन आपको शो नहीं हो रहा है। फिर डिस्क्रिप्शन का, अगर आप इसके रिलेटेड कोई कमेंट्स या नोट्स लिखना चाहते हैं इस फ़ाइल के रिगार्डिंग, तो आप यहाँ पे टाइटल में उसके लिख सकते हैं और कमेंट में भी आप कुछ दे सकते हैं। फिर इंटरनेट का ऑप्शन आता है यहाँ पे, do not refresh automatically, refresh this document. अगर आप चाहते हैं इस डॉक्यूमेंट बार बार रिफ्रेश हो हर पाँच सेकंड या दस सेकंड के बाद, तो आप यहाँ से टाइम डिफाइन कर सकते हैं। फिर यहाँ पे है रीडायरेक्ट फ्रॉम दिस डॉक्यूमेंट. इस ऑप्शन की मदद से आप हाइपरलिंक के द्वारा किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को आप यहाँ से अटैच कर सकते हैं और टाइम दे सकते हैं कि इतने टाइम के बाद वो डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक ओपन हो जाए, तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे रीडायरेक्ट रीडायरेक्ट फ्रॉम डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया था, इसीलिए तो हमने यहाँ पे do not refresh automatically option select किया। फिर सिक्योरिटी का ऑप्शन आता है। सिक्योरिटी के अंदर आपको ये पूछेगा कि आपको फ़ाइल सेव करनी है, सिक्योर करनी है। जैसे यहाँ पे ओपन रीड दिस ओपन फाइल रीड ओनली अगर इस पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ़ ये फाइल को आप रीड कर सकते हैं, इसके अंदर कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते। आप इसको रिकॉर्ड मोड में भी एक्टिव कर सकते हैं, अगर रिकॉर्ड मोड में करेंगे तो कोई भी एडिटिंग करेगा तो आपको पता चल जाएगा। तो आप इस प्रकार से यहाँ से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हमने ओपन फाइल रीड ओनली पे क्लिक किया, फिर रिकॉर्ड पे चेंज पे टिक किया। यहाँ पे अब जैसे हमने रिकॉर्ड को हटाया तो ये पूछ रहे कि आप रिकॉर्डिंग मोड से वापस आना चाहते हैं, तो हमने इस पर क्लिक कर दिया। फिर स्टैटिस्टिक्स का ऑप्शन है। स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स में आप कितने सीट्स हैं, कितने लेटर्स आपने, कितने सेल यूज़ किए हैं, कितने पेज यूज़ किए हैं, कैरेक्टर्स यूज़ किए हैं, वो आपको यहाँ पे दिखाता है स्टैटिस्टिक्स में। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी का उपयोग कर सकते हैं। प्रॉपर्टी की उपयोग की मदद से आप फाइल की जानकारी ले सकते हैं, उसको आप प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं, किसी दूसरे फाइल को आप लिंक के थ्रू अटैच भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब टेम्पलेट्स के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं टेम्पलेट से क्या होता है? टेम्पलेट की मदद से आप टेम्पलेट बना सकते हैं जिसे आप बाद में यूज कर सकते हैं। टेम्पलेट को आप अपने डॉक्यूमेंट में पेस्ट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं टेम्पलेट का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं टेम्पलेट का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं टेम्पलेट की मदद से आप पहले से किसी भी डॉक्यूमेंट को आप एक टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, जिसे आप बाद में उसे किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर पेस्ट कर सकते हैं। ज़रूरत के अनुसार जिस डॉक्यूमेंट की भी ज़रूरत है तो आप उसके अंदर उस टेम्पलेट को आप पेस्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले फाइल मेन्यू को फाइल मेन्यू पे क्लिक करें, टेम्पलेट ऑप्शन को सिलेक्ट करें, फिर यहाँ पे सेव ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। सबसे पहले जिसे भी आपने जो भी टाइप किया है डेटा, उसका अगर आप टेम्पलेट बनाना चाहते हैं तो उसे पहले सेव करना होगा। तो इस तरीके के यहाँ पे एक बॉक्स आया, यहाँ पे न्यू टेम्पलेट का ऑप्शन है, जिस नाम से भी आपको सेव करना है उस नाम से आप यहाँ पे सेव कर दें। हमने कैल्क वन टू थ्री के नाम से सेव किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो अभी ये जो डेटा है वो सेव हो गया है। अब इसको एक्सपोर्ट करना है कि हमें टेम्पलेट के अंदर हमें कन्वर्ट करना है, उसके लिए फाइल पे क्लिक करेंगे। फाइल पे क्लिक करने के बाद टेम्पलेट पे जाएंगे, फिर ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे। ऑर्गेनाइज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बॉक्स ओपन होगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। माई टेम्पलेट का ऑप्शन है, क्योंकि हमने माई टेम्पलेट के अंदर सेव किया था। जो भी आपने जिस नाम से सेव किया था आप उसे यहाँ पे सर्च करें।
हमने कैल्क वन टू थ्री के नाम से सेव किया था, उसको हमने सेलेक्ट कर लिया। जहाँ पे कमांड का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन बटन दिखाई दे रहा होगा। इस ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दे रखा है, डिलीट, एडिट, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट। अगर इसको अंदर इसको डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हैं। अगर इसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आप एडिट कर सकते हैं। हमें इसे एक्सपोर्ट करना है टेम्पलेट के अंदर, इसीलिए हमने एक्सपोर्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। एक्सपोर्ट ऑप्शन को जैसे ही सिलेक्ट किया तो ये फिर से सेव करने के लिए पूछ रहा है कि आपको किस लोकेशन पे जो आपको टेम्पलेट सेव करना है, तो उस लोकेशन को आप सेव कर लें जहाँ पर आप टेम्पलेट सेव करना चाहते हैं। फाइल नेम जो भी देना चाहते हैं आप फाइल नेम दे दें यहाँ पे, फिर सेव पे क्लिक कर दें। हमने कैल्क वन टू थ्री के नाम से फाइल को सेव कर दिया डेस्कटॉप के ऊपर। अब हम डेस्कटॉप पे चेक करेंगे कि ये टेम्पलेट बना है नहीं। इसके लिए पहले जो भी आप फाइल पे काम कर रहे हैं उसे आप मिनिमाइज कर दें। हमने फाइल को मिनिमाइज किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डेस्कटॉप के ऊपर कैल्क वन टू थ्री एक टेम्पलेट बन गया। जब इसके ऊपर आप कर्सर रखेंगे तो आपको ये टेम्पलेट दिखाएगा कि ये टेम्पलेट है। यहाँ पे टेम्पलेट लिखा हुआ आ रहा है। तो आप इसका उपयोग किसी भी डॉक्यूमेंट में कॉपी पेस्ट के रूप में कर सकते हैं। अगर आपको जहाँ पे भी डेटा चाहिए आप इसको डायरेक्टली ओपन करके देख सकते हैं या किसी दूसरे डॉक्यूमेंट में आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। आप इसके टाइटल बार में भी देख सकते हैं ये टेम्पलेट लिखा हुआ। तो इस प्रकार से आप टेम्पलेट का उपयोग कर सकते हैं। अब टास्क बार में से अपनी फाइल को सेलेक्ट करें, अपने फाइल पे आ जाएं। तो इस प्रकार से आप टेम्पलेट की मदद से एक टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, उसको आप भविष्य में कभी भी उसका उपयोग कर सकते हैं। आइए अब प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र का उपयोग क्यों करते हैं? प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र की मदद से आप अपने स्प्रेडशीट की फाइल को, शीट को ब्राउज़र में देख सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र का उपयोग क्यों करते हैं। आइए वीडियो की मदद से प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र का उपयोग करना सीखते हैं। प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र की मदद से आप आपकी जो भी फाइल है उसे आप ब्राउज़र में देख सकते हैं। उस फाइल को आप डायरेक्टली ब्राउज़र के किसी भी ब्राउज़र के अंदर ओपन कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने फाइल मेन्यू पे क्लिक किया, एक बॉक्स आ गया, फिर हम प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र को सिलेक्ट किया। जैसे हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे जो आपकी ये फाइल है, जो भी आप जिस फाइल पे आप काम कर रहे हैं वह फाइल एक किसी ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। अभी ब्राउज़र में ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे एक इंटरनेट पेज लोडिंग हो रहा है, एक पेज ओपन हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपने डेटा क्रिएट किया था वो डेटा अब एक इंटरनेट पेज पे आ गया, एक ब्राउज़र के अंदर आ गया। हमने यहाँ पे एक डेटा बनाया था, वो डेटा इस इंटरनेट पेज पे दिखाई दे रहा है।
तो इस प्रकार से आप प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र की मदद से जो भी आपकी फ़ाइल है, उसे आप इंटरनेट की पेज पे या ब्राउज़र में ओपन करके उसे देख सकते हैं। फिर इस फ़ाइल को क्लोज कर दें और क्लोज करने के बाद टास्क टास्क बार में से अपनी फ़ाइल को ओपन कर लें। तो आप अपनी फ़ाइल पे आ जाएँगे। तो इस प्रकार से आप प्रीव्यू इन वेब ब्राउज़र का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी सिर्फ़ और सिर्फ़ डेट एंड टाइम के फॉर्मूलों को सीखेंगे। इसका मतलब है कि डेट एंड टाइम से जुड़े हुए जितने फॉर्मूला होंगे आपको इस क्लास में सिखाया जाएगा। जैसे कि आप सभी पिछली क्लास में डेट, टाइम, मंथ के फॉर्मूलों को सीखा था। अब आप जो फॉर्मूला सीखेंगे, जैसे कि week day is leap year, day is month, week in year इत्यादि फॉर्मूलाओं के बारे में सीखेंगे। वीक डे फॉर्मूला का उपयोग तब करेंगे जब आप किसी ईयर, मंथ, डेट के वीक को जानना चाहते हैं कि वह डेट कौन से वीक का था और वीकेंड फॉर्मूला की मदद से निकाल सकते हैं। इसके लिए जो फॉर्मूला होता है वह कुछ इस प्रकार से होता है, इक्वल टू वीक डे, फिर ब्रैकेट के अंदर जो भी डेट है उसको आप वहाँ पे डेट को टाइप करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इस फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से वीक डे निकालना सीखते हैं। वीक डे फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सबसे पहले हम डेट को टाइप करेंगे। जो भी आप डेट, जिस डेट के अंदर भी आपको वीक निकालना है उसे हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने ट्वेंटी टू दो हज़ार ट्वेंटी टू टू थाउज़ेंड सिक्सटीन हमने एक डेट यहाँ पे लिखा। इस डेट के अंदर हमें वीक डे काउंट करना है। फिर हमने अगला डेट ट्वेल्व टू टू थाउज़ेंड सेवनटीन हमने यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने सिक्स टू टू थाउज़ेंड सेवनटीन हमने यहाँ पे तीन डेट को टाइप किया। जो पहला डेट है ट्वेंटी टू टू थाउज़ेंड सेवनटीन, इसके अंदर हमें काउंट करना है कि ट्वेंटी एट तक डेट में कितने वीक डेज हैं।
इसके लिए हम सबसे पहले वीक डेज फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, जिस डेट का भी आपको निकालना चाहते हैं। हमने पहले सेल में यहाँ पे सेलेक्ट किया, वहाँ पे इक्वल टू सिंबल टाइप करेंगे। इक्वल टू टाइप किया, वीक वीक डे हमने यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। शिफ्ट नाइन के साथ आप ब्रैकेट को स्टार्ट कर सकते हैं। फिर इस डेट में हमें वीक डे टाइप करना है तो हम इस डेट को सिलेक्ट करेंगे, या फिर डायरेक्ट हम इस डेट को टाइप भी कर सकते हैं या आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पे टाइप किया, फिर यहाँ पे टाइप पूछा है, सेमी कॉलन लगाए और टाइप। टाइप मतलब वन मीन्स संडे से काउंट करेगा, अगर जीरो करेंगे तो वो मंडे से काउंट करेगा। तो हमने संडे से हमें काउंट करना है कि कितने वीक्स आते हैं, तो वन हमने यहाँ पे लगाया, ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर एंटर बटन को प्रेस कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अट्ठाईस तक यहाँ पे चार आ गया, तो यहाँ पे चार वीक आ गए यहाँ पे। तो आप इस तरीके से वीक डे निकाल सकते हैं। इसी प्रकार से आप अगले डेट के लिए भी equal to week week day type करें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ब्रैकेट को स्टार्ट करें, ब्रैकेट को हमने यहाँ पे स्टार्ट किया। अब ये डेट है twelve two two thousand seventeen, ये भी फैब का मंथ है, लेकिन अब हम इसे ट्वेल्थ बारह तारीख के बाद को हम निकाल रहे हैं। तो हमने वो डेट टाइप किया, सेमी कॉलन लगाया, वन वन मतलब संडे से हमें काउंट करना है, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन प्रेस किया हमने यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टू आंसर आया। टू मतलब अगर यहाँ से आप काउंट करेंगे तो ट्वेल्व डेज से पास हो सकते हैं, यानी कि दो दो वीक यहाँ पे निकल गया। तो टोटल इसके बाद जो दो, दो है वो यहाँ पे दो आंसर आ गए, दो वीक आंसर आ गया। क्योंकि संडे से यहाँ पे काउंट किया तो दो सप्ताह यहाँ पे निकल चुका है, इसलिए चार में से दो। इसी प्रकार से अगली डेट को निकालने के लिए वीक डे हम टाइप किया यहाँ पे six two two thousand seventeen, ये भी फैब का मंथ है, इसमें हम वीक डे काउंट कर रहे हैं। दो हज़ार सत्रह सेमी कॉलन टाइप में हमने वन टाइप किया। आप चाहें तो जीरो भी, आप अगर मंडे से काउंट करना चाहते हैं तो आप जीरो यहाँ पे लिख सकते हैं। वन किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर एंटर बटन को प्रेस किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन आंसर आ गया, क्योंकि सिक्स डेज एक यहाँ पे वीक निकल चुका है, टोटल चार वीक है तो एक कम होने से यहाँ पे तीन आ गया। तो इस प्रकार से आप वीक डे की मदद से आप जो मंथ है उसमें से कितने वीक हैं वो आप वीक को काउंट कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं इज़ लीप ईयर फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? इज़ लीप ईयर फॉर्मूला के उपयोग से हम यह जान सकते हैं कि कौन-कौन से साल ईयर लीप ईयर की हैं अथवा नहीं। लीप ईयर का मतलब होता है कि हर साल या ईयर के चार साल के बाद जो आता है वह 336 दिन का होता है, जिसमें फरवरी का मंथ उनतीस दिन का होता है, उसे लीप ईयर कहते हैं। जैसे 2016 लीप ईयर है और इसके बाद 2020 लीप ईयर है। बीच बीच के तीन साल जैसे कि 2017, 2018, 2019 लीप ईयर नहीं है। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to is leap year, फिर ब्रैकेट के अंदर जो भी डेट है वह डेट टाइप करेंगे। आइए अब वीडियो की मदद से फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से इज़ लीप ईयर फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। इज़ लीप ईयर फॉर्मूला की मदद से आप कौन सा ईयर लीप ईयर है उसे आप काउंट कर सकते हैं, उसे आप जान सकते हैं कि वह लीप ईयर था या नहीं। हमने यहाँ पे सबसे पहले डेट टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, क्योंकि वो डेट के अंदर वो काउंट करेगा वो डेट लीप ईयर, वो ईयर लीप ईयर का था या नहीं। हमने यहाँ पे फॉर्मूला के साथ डेट को टाइप किया, क्योंकि अगर हम वैसे ही डेट को टाइप करते हैं तो हो सकता है कि वो फॉर्मूला वर्क नहीं करे, इसीलिए हमने फॉर्मूला के साथ पहले हमने डेट को टाइप किया यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने बीस दो दो हज़ार चौदह एक डेट को यहाँ पे टाइप किया, फिर दूसरा डेट हमने यहाँ पे टाइप करेंगे इक्वल टू डेट। अब हम 2016 का डेट को टाइप कर रहे हैं, 2016 बीस तीन दो हज़ार सोलह हमने एक डेट को टाइप किया। इसी प्रकार से आप भी डेट को टाइप कर सकते हैं, जिस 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 डेट को आप जानना चाहते हैं वह डेट वह साल लीप ईयर का था या नहीं, तो आप उस डेट को आप इस फॉर्मूला की मदद से निकाल सकते हैं। हमने यहाँ पे एक और डेट को टाइप किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे डेट को टाइप किया दो तीन दो हज़ार उन्नीस, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने टाइप किया यहाँ पे। फिर हमने यहाँ पे इक्वल टू डेट 2020 दो एक, तो बीस एक दो एक दो हज़ार बीस, तो हमने ये चार डेट यहाँ पे टाइप किया, अलग अलग साल है। अब हमें ये जानना है कि इनमें से कौन सा साल लीप ईयर का था या नहीं था। सबसे पहले हमने यहाँ पे लीप ईयर टाइप किया।
अब जिस डेट को भी आप जानना चाहते हैं उसके सामने सबसे पहले हमने इक्वल टू लीप, हमने यहाँ पे equal to is leap year bracket को स्टार्ट किया, उस डेट को सेलेक्ट किया और क्लोज कर दिया ब्रैकेट को। फिर हमने यहाँ पे एंटर बटन दबाया। जैसे एंटर बटन दबाया यहाँ पे ज़ीरो लिखा हुआ आया। इसका मतलब जो 2014 था वो लीप ईयर नहीं था। अगर यहाँ पे होता तो वन लिखा हुआ आ जाता, इसका मतलब कि ये लीप ईयर था। अपने पॉइंटर को राइट साइड में ले जाएँ, वहाँ पे दो बार क्लिक करें या फिर आप उसे ड्रैग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो 2016 है वहाँ पे वन लिखा हुआ है, इसका मतलब वो लीप ईयर था। 2020 में भी वन लिखा हुआ आ रहा है, मतलब यहाँ पे भी लीप ईयर था। तो इस प्रकार से आप is leap year की मदद से आप लीप ईयर को काउंट कर सकते हैं। डे इज़ मंथ फॉर्मूला का उपयोग आप तब करेंगे जब किसी मंथ के दिन को जानना चाहते हैं, उस मंथ में कितने दिन हैं, आप इस फॉर्मूला के द्वारा निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to day in a month bracket, जो भी डेट है वो डेट टाइप करेंगे ब्रैकेट के अंदर। आइए अब वीडियो की मदद से फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से डेज इन मंथ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। डेज इन मंथ की मदद से आप अब दो डेट के बीच में जितने भी डेट हैं उसको आप दिन को आप काउंट कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर हमने पहले से कुछ डेट लिखा हुआ है। अगर हमें इसके बीच में डिफरेंस निकालना है तो हमने यहाँ पे डेज इन मंथ टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं डेट लिखा हुआ है, किसी डेट को सेलेक्ट करें, हमने इसको सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। तो आप देख सकते हैं कि उस डेट को जो वो मंथ था उसके अंदर कितना दिन था उसे यहाँ पे काउंट करके दिखा दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये फैब का मंथ था इसीलिए यहाँ पे 28 डेज आ गया। इसी प्रकार से अब दूसरे डेट है, उस डेट के अंदर जो मंथ है उस मंथ के अंदर कितना डेट, कौन सा डेट है वो, 30 का है या 31 या 30 का। अगर इसे आप काउंट करना चाहते हैं तो equal to days in month count करें, तो टाइप करें ब्रैकेट स्टार्ट और उस डेट को सिलेक्ट कर लें। तो आप यहाँ पे वीडियो में देखेंगे उस मंथ को वो 30 का था या 31 का, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। अपने पॉइंटर को राइट साइड में ले जाएं, वहाँ पे दो बार क्लिक करें या फिर आप उसे ड्रैग भी कर सकते हैं तो सबका ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप डेज इन मंथ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला है वीक्स इन ईयर। इसके द्वारा आप यह जान सकते हैं कि कौन से साल में कितने वीक हैं। इसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार से है, equal to weeks in year bracket के अंदर डेट। आइए वीडियो की मदद से फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं वीक इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। वीक इन ईयर फॉर्मूला की मदद से आप ईयर के अंदर कितने वीक आते हैं उसे आप काउंट कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम सबसे पहले हमें वीक काउंट करना है तो हमने यहाँ पे वीक काउंट टाइप किया क्योंकि हमें ईयर के अंदर वीक को काउंट करना है। अब हम इसके नीचे वीक इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए हमने सबसे पहले equal to week week in year type किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, वीक इन ईयर टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद हमने weeks in year, week in year नहीं, आपको वीक्स इन ईयर टाइप करना है। उसका जो भी डेट है उस डेट को आप सेलेक्ट कर लें। ब्रैकेट को हमने यहाँ पर ओपन किया। अब डेट हमने टू ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर्टीन को सिलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 52 आंसर आ गया। बाकी सभी को निकालने के लिए आप क्लिक करें, दो बार एंटर बटन दबा दें या डबल क्लिक कर दें तो नीचे जितने भी ऑप्शन है उनका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप week weeks in year formula का उपयोग करके आप वीक को काउंट कर सकते हैं। अब अगला फॉर्मूला डेज का है। डेज फॉर्मूला का उपयोग दो डेट के बीच के दिनों के नंबर को निकालने के लिए करते हैं, जिससे कि जैसे कि मान लीजिए कि आपको 12 से 25 के बीच में कितने दिन हुए हैं यह जानना है, तो इसके लिए यह फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जो फॉर्मूला होता है वह कुछ इस प्रकार से है, equal to days date one semicolon date two, ये ब्रैकेट के अंदर आपको टाइप करना होगा या सेलेक्ट करना होगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं डेज को कैसे निकालते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं डेज फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं डेज की मदद से हम दो डेट के बीच में हम दिनों को काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास ये डेटा है, जैसे हमने पहले से कुछ डेट निकाला हुआ है। जिस कॉलम में भी आपको डे काउंट करना है, हमने एक कॉलम में के कॉलम में हमने डे काउंट टाइप किया और जहाँ पे डेट है वहाँ पे दो डेट के बीच में से डेट को निकालना है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू डेज टाइप किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हेल्प में आया bracket date to date one, दो डेट पूछ रहे हैं कि किस किस डेट के बीच में आपको दिन को काउंट करना है। तो यहाँ पर हमने एक डेट को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं तीन द, बीस तीन दो हज़ार सोलह इसको सिलेक्ट किया। फिर हमने सेमी कॉलन लगाया, अब डेट वन, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस दो दो हज़ार चौदह हमने इस डेट को सिलेक्ट किया। उसके बाद हमने ब्रैकेट को क्लोज किया, क्लोज करने के बाद हमने एंटर बटन को प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं 2016 और 2014 के बीच में सात सौ उनसठ दिन हैं, वो यहाँ पे काउंट करके बता दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक और एग्जांपल देखते हैं। अब हमें एक दो दो हज़ार बीस से लेकर दो तीन दो हज़ार उन्नीस के बीच में दिन को काउंट करना है। इसके लिए हमने equal to days D A Y S days open bracket, फिर डेट को हमने सेलेक्ट किया एक दो दो हज़ार बीस सेमी कॉलन दो तीन दो हज़ार उन्नीस। अब इन दोनों के बीच में हमें डेट को काउंट करना है तो हमने इसको सेलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया। क्लोज करने के बाद एक बार हमने एंटर बटन को हिट किया। तो आप देख सकते हैं इन दोनों के डेट के बीच में 336 दिन का डिफरेंस है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप डेज फॉर्मूला की मदद से आप दो डेट के बीच में, दो तारीख के बीच में दिन को आप काउंट कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला डेज 360 का है। इसके द्वारा आप ईयर को निकाल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको ईयर 2001 एक से लेकर दो, एक एक दो हज़ार सत्रह तक ईयर देखना है कि इन दोनों साल में कितने ईयर हो गए हैं। इसके लिए आप डेज 360 का उपयोग करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं डेज 360 फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से डेज 360 फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं डेज 360 की मदद से आप दो डेट के बीच में जितने भी ईयर हैं आप उस ईयर को आप काउंट कर सकते हैं।
जहाँ पे भी आपको ईयर काउंट करना है, आप वहाँ पे उस कॉलम में ईयर काउंट लिख लें, या जिस कॉलम में भी आप निकालना चाहते हैं वहाँ पर आप निकाल सकते हैं। हमने एक कॉलम में ईयर काउंट लिखा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। हमने यहाँ पे दो ईयर को लिखा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं 1857 और 2017, ये दो डेट है, ये दो ईयर हैं। अब हमें इसके बीच में, इन दोनों के बीच में कितने साल हैं उनका डिफरेंस निकालना है। तो इसका डिफरेंस निकालने के लिए हम डेज 360 का उपयोग करेंगे। इसके लिए इक्वल टू डेज 360, हमने यहाँ पे इक्वल टू डेज 360 टाइप के ब्रैकेट ओपन 2017 हमने सेलेक्ट किया, सेमीकोलन 1857 हमने इसको सेलेक्ट कर लिया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आंसर आया है 159। तो इसके बीच में जो ईयर का है 159 का डिफरेंस है, एक सौ उनसठ साल का डिफरेंस है यहाँ पे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। एक बार फिर से हम समझते हैं। इक्वल टू हमने टाइप किया डेज, इस बार हमने 1817 को पहले सेलेक्ट किया और 2017 को बाद में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 160 आ गया। इसमें जो 1817 है इसको भी काउंट करके काउंट किया है, जिस वजह से यहाँ पे 160 आया है। ये था कि हमने दो ईयर के बीच में हमने डिफरेंस को निकाला। अगर आपके पास दो डेट हो, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अभी हमारे पास यहाँ पे प्रॉपर डेट है, क्योंकि यहाँ पे जो डेज 360 है वो सिर्फ ईयर पे काम करते हैं। अगर हम यहाँ पे डायरेक्ट अगर डेट को सेलेक्ट करें और तब हम इसको निकालें तो ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने equal to days days 360 bracket open, अब हमने एक डेट को सेलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं जैसे कि आपको बताया गया है, ये डेट के बीच काम नहीं करेगा। हमने यहाँ पे एक डेट को सेलेक्ट किया, ये आपको बताने के लिए समझाया जा रहा है कि हमने यहाँ पे दो डेट को सेलेक्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर आंसर यहाँ पे नहीं आया। यहाँ पे 359 कुछ आंसर आया, जबकि आप जानते हैं कि 2020 और 19 के बीच में एक साल का अंतर होना चाहिए था। तो यहाँ पे फॉर्मूला गलत काम किया। तो इसके लिए हमने यहाँ पे इक्वल टू डेज, अब हम सबसे पहले इसमें से ईयर को काउंट करेंगे। तो ईयर को काउंट करने के लिए हमने यहाँ पे ईयर टाइप किया, फिर ब्रैकेट के अंदर इस डेट को हमने सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया, फिर से हम ईयर टाइप करेंगे, क्योंकि जो भी डेट है उस डेट के अंदर पहले हम ईयर को काउंट करेंगे। जब ईयर काउंट करेंगे तभी उन दोनों के बीच में डिफरेंस बताएगा। हमने ईयर टाइप किया, ब्रैकेट के अंदर उस डेट को सेलेक्ट किया और उसे क्लोज कर दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद डबल यहाँ पे ब्रैकेट को एक बार फिर से क्लोज करेंगे, फिर हमने एंटर बटन को प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं जो अब आंसर है 2019 और 2020 के बीच में एक साल का डिफरेंस है, वो यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से यह डेज थ्री सिक्सटी फॉर्मूला काम करता है। अगर आप डायरेक्ट इसको डेट को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे रिजल्ट कुछ और आता है। तो ये सिर्फ ईयर पर काम करेगा, जहाँ भी आपने ईयर टाइप किया, अगर ईयर के बीच में आप निकालना चाहते हैं डिफरेंस तो निकल सकता है। अगर आपके पास डेट है तो इसके लिए आपको पहले डेट में से ईयर को निकालना है, जैसे वीडियो में आपको दिखाया गया, हमने डेज थ्री सिक्सटी लिख के फिर उनमें से ईयर को काउंट किया, फिर जाकर हमने उसका डिफरेंस निकाला। तो इस प्रकार से आप डेज थ्री सिक्सटी का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब एडिट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। Paste special, sheet, delete, manual break. सबसे पहले पेस्ट स्पेशल के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं पेस्ट स्पेशल विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? पेस्ट स्पेशल बहुत ही महत्वपूर्ण ऑप्शन है क्योंकि यह उन सभी ऑप्शंस को रखता है, जैसे कि फॉर्मूला, टेक्स्ट, नंबर और भी इससे टूल्स जिनका उपयोग स्प्रेडशीट में बहुत से महत्वपूर्ण है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं पेस्ट स्पेशल का उपयोग क्यों करते हैं। आइए वीडियो की मदद से पेस्ट स्पेशल के बारे में सीखते हैं कि पेस्ट स्पेशल का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे पहले से कुछ डेटा को टाइप किया है। जिस डेटा को भी आपको सेल या कॉलम को सेलेक्ट करना है, उसकी कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं, उसको पहले कॉपी कर लें। हमने एक डेट वाले जहाँ पे डेट लिखा है उसको हमने सेलेक्ट किया और कॉपी कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया और पेस्ट स्पेशल पे क्लिक कर दिया। तो पहला ऑप्शन ऑल का था, तो जैसे हमने ऑल पे क्लिक करके पेस्ट पे किया तो जितने भी उसके अंदर हैं वो सभी को पेस्ट कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया।
यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ़ डेट डेट आए, ऊपर का जो टेक्स्ट है वो नहीं आए तो आप एडिट मेन्यू पे जाएँ, पेस्ट स्पेशल को सेलेक्ट करें। सबसे पहले हमने यहाँ पे पेस्ट ऑल ऑप्शन को हटाया। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टेक्स्ट ऑप्शन जो टिक था उसको हमने यहाँ पे हटा दिया। फिर ओके पे क्लिक किया तो जो भी इसके अंदर टेक्स्ट होगा वो टेक्स्ट कॉपी नहीं होगा। जो भी सिर्फ़ नंबर या फॉर्मूले थे सिर्फ़ वही कॉपी होगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जब हमने पेस्ट किया तो यहाँ पे डेट लिखा हुआ नहीं आया। डेट क्योंकि टेक्स्ट था इसीलिए वो टेक्स्ट कॉपी नहीं हुआ। इसी प्रकार से फिर से पेस्ट स्पेशल पे क्लिक करें। यहाँ पे हमने डेट और टाइम को हटा दिया। यहाँ पे डेट टाइम को हटाने के बाद आप देख सकते हैं ये फिर से वही उसी फॉर्मेट में ये कॉपी हुआ, जैसे कि पहले कॉपी हुआ था, उसके अंदर अभी टेक्स्ट हाईलाइट नहीं था इसलिए यहाँ पे टेक्स्ट नहीं आया। हमने यहाँ पे फॉर्मूला को हटा दिया और नंबर्स पे क्लिक किया। यहाँ पे आपको अलग अलग प्रकार के ऑप्शन दिखाई देंगे, नंबर्स, फॉर्मूला, डेट, कमेंट। इनकी मदद से अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ़ फॉर्मूला कॉपी हो या फिर सिर्फ़ डेट कॉपी हो या नंबर्स कॉपी हो या टेक्स्ट कॉपी हो तो आप उसको अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो हमने नंबर पे क्लिक किया तो आप देखते हैं डेट की जगह यहाँ पे सिर्फ़ नंबर पेस्ट हुआ। इस प्रकार से फिर से एडिट पे क्लिक करें, पेस्ट पे पे क्लिक करें, नंबर को हटा दें। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ़ सिर्फ़ और सिर्फ़ टेक्स्ट को ही पेस्ट करना है या कॉपी करना है तो आप सिर्फ़ टेक्स्ट को सेलेक्ट करें और ओके पे क्लिक कर दें। तो आप यहाँ देख सकते हैं उसके अंदर जो है सिर्फ़ टेक्स्ट को ही पेस्ट करेगा और बाकी किसी को भी पेस्ट नहीं करेगा। जैसे यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाया जाए अलग अलग ऑप्शन है, अपनी ज़रूरत के अनुसार आप जैसा आप चाहते हैं सिर्फ़ वैसे आप पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको फॉर्मूला पेस्ट करना है तो फॉर्मूला पेस्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट चाहिए तो आपको टेक्स्ट कर सकते हैं, नंबर चाहिए तो आप नंबर, अगर सभी चाहते हैं तो आप पेस्ट ऑल पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं, उन ऑप्शंस जो आपको ज़रूरत के अनुसार आप जिनको पेस्ट करना चाहते हैं तो आप उसे पेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। तो इस प्रकार से आप पेस्ट स्पेशल की मदद से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग क्या पेस्ट करना है क्या नहीं करना चाहते पेस्ट, वो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। अगला विकल्प कंपेयर डॉक्यूमेंट का है। क्या आप बता सकते हैं कंपेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग क्यों करते हैं? कंपेयर डॉक्यूमेंट के द्वारा आप अपने करंट डॉक्यूमेंट के साथ अपने दूसरे डॉक्यूमेंट को कंपेयर कर सकते हैं। मान लीजिए आपका एक डॉक्यूमेंट है, उसको आपने सेव किया है और आपके पास न्यू डॉक्यूमेंट है, उसके साथ आप कंपेयर कर सकते हैं, या फिर उसके बाद आप नए डॉक्यूमेंट के अंदर कुछ भी लिखेंगे तो वह रेड कलर में आ जाएगा। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कंपेयर डॉक्यूमेंट को कैसे कंपेयर करते हैं। आइए वीडियो की मदद से कंपेयर डॉक्यूमेंट के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कंपेयर डॉक्यूमेंट की मदद से जैसे आप कंपेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये चेंज मोड में आ जाएगा, ये रिकॉर्डिंग मोड में आ जाएगा। जब भी आप उसके अंदर कोई रिकॉर्डिंग, जब भी आप उसके अंदर कोई एडिटिंग करेंगे तो वह चेंज इसके अंदर जैसे कि रेड कलर से हाईलाइट होता है, हाईलाइट होना शो करेगा। उसके अंदर आप कोई भी एडिटिंग करेंगे तो उसे दिखाएगा कि इसके अंदर क्या एडिटिंग हुआ है। इसके लिए सबसे पहले एडिट मेन्यू पे क्लिक करें और कंपेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करें। जैसे ही कंपेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फाइल ओपन करने के लिए पूछेगा। जैसे आप कोई फाइल ओपन करेंगे कोई किसी दूसरी फाइल को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारी करंट फाइल है उसके अंदर उन सभी को रेड कलर से हाईलाइट किया हुआ है और जितने भी हमने सेल का उपयोग किया है उन सभी सेल को यहाँ पे एक बॉक्स के अंदर दिखाया जाएगा। जब भी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो जो सेल यूज हुआ है, जिस जिस सेल पे हमने कार्य किए हैं वो सारे सेल यहाँ पे हैं। अगर इसको आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं, जो फाइल को आपने इंसर्ट किया है, तो आप यहाँ से एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके अंदर हम कुछ भी एडिटिंग कर रहे हैं जो हमारी करंट डॉक्यूमेंट है, तो उसको रेड कलर से हाईलाइट करके दिखा रहा है ये, क्योंकि ये एक रिकॉर्ड मोड में आ चुका है। ये चेंज का जो एडिट के अंदर चेंज मोड है, चेंज ऑप्शन है, ये चेंज मोड में कन्वर्ट हो गया है। आप देख सकते हैं हम सीट वन पे गए, यहाँ पे भी जो भी हमने किया है उन सबको ये हाईलाइट करके दिखाया है रेड कलर से, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इससे बाहर आने के लिए आप सभी को चेंज पे जाना है, फिर रिकॉर्ड, इसको यहाँ से क्लिक करेंगे, इसको हटा देंगे तो इसे आप नॉर्मल व्यू में आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप वीडियो में दिखाया जा रहा है, this section will be exit the change record mode, तो हम इस पे क्लिक कर देंगे। हमने इस पे क्लिक किया तो रिकॉर्ड मोड से हम यहाँ पे बाहर आ गए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप कंपेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। कंपेयर डॉक्यूमेंट की मदद से हम रिकॉर्ड मोड में आ जाते हैं। जब भी अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कोई भी चेंजेस करते हैं, कुछ भी एडिटिंग करते हैं, तो उसे हाईलाइट करके दिखाता है। तो इस प्रकार से आप कंपेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। अगला विकल्प सीट का है। सीट के द्वारा आप अपने सीट को कॉपी, मूव, सीट को सेलेक्ट करना, मैक्रो रिकॉर्ड या रिमूव करना कर सकते हैं। अब आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सीट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं। सबसे पहले एडिट मेन्यू पे क्लिक करें, उसके बाद सीट विकल्प को सिलेक्ट कर लें। यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन दिखाई देंगे, मूव, कॉपी, सीट, डिलीट और इवेंट। हमने मूव कॉपी सीट पे क्लिक किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी सीट है वो आपको यहाँ पे सीट दिखाई देंगे। अगर इसको आप मूव करना चाहते हैं, इसके पोजीशन को आप बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ से बदल सकते हैं।
जो भी आपके यहाँ पे सीट है उसको आप किस पोजीशन पर रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर आप कॉपी करना चाहते हैं तो कॉपी भी कर सकते हैं। आप जिस सीट को भी आप मूव करना चाहते हैं उस सीट को आप सेलेक्ट करें पहले। हमने यहाँ पे सीट टू, सीट थ्री को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, हमने इसे कैंसिल किया। फिर से हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया। एडिट मेन्यू पे क्लिक करने के बाद हमने शीट थ्री ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, शीट को हमने सेलेक्ट किया। जिस शीट को भी आप सेलेक्ट करेंगे वो शीट यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया, मूव कॉपी पे क्लिक किया। यहाँ पर भी देख सकते हैं सीट वन सेलेक्ट है। इसको अगर मूव करना चाहते हैं, जिस सीट को भी आप मूव करना चाहते हैं, जैसे सीट वन है, हमने मूव टू एंड पोजीशन उस पर क्लिक किया, फिर ओके पे क्लिक करेंगे। जब ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो सीट वन है वो सबसे लास्ट में आ जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये सीट वन पे आ गए हैं। यहाँ पे हम फिर से एडिट मेन्यू पे क्लिक करें। पहले हमने सीट थ्री को सेलेक्ट किया, यहाँ पे देखते हैं सीट थ्री अभी ब्लैंक है। इसको हम एडिट पे क्लिक किए और डिलीट पे हमने क्लिक कर दिया। जब इस डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आएगा येस और नो। तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं किसी सीट को, अगर जो आपको सीट नहीं चाहिए तो आप डिलीट करना चाहते हैं तो उसे आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। तो हमने सीट थ्री को यहाँ से डिलीट कर दिया। एडिट पे क्लिक किया हमने, शीट पे गए, इवेंट पे क्लिक किया। यहाँ पे इवेंट पे अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि एक्टिव डॉक्यूमेंट। यहाँ से आप चाहें तो मैक्रो को भी एनेबल कर सकते हैं। डबल क्लिक, राइट क्लिक, ये सारे मैक्रो के फंक्शंस दिए हुए हैं। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैक्रो इंसर्ट करने को पूछेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अलग अलग से पहले से कुछ प्रोग्रामिंग्स दिए हुए हैं। अगर उस प्रोग्रामिंग को आप अपने सीट पे लाना चाहते हैं तो आप यहाँ से मैक्रो के द्वारा उसे लगा सकते हैं। अभी आप देखते हैं बार बार बीच में एक नोटिफिकेशन आ रहा था, बॉक्स बना रहा था, वो हमने यहाँ पे पहले से मैक्रो लगा हुआ था। आप चाहें तो उसे यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने डबल क्लिक, ये भी हमने मैक्रो के एक ऑप्शन लगाया था, उसको हमने यहाँ से रिमूव किया। तो आप यहाँ से मैक्रो को लगा भी सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। फिर से एडिट पे क्लिक करें, सीट पे क्लिक करें।
मूव और सीट पे हमने मूव और कॉपी सीट पे हमने क्लिक किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको अलग से कोई कॉपी सीट चाहिए, इसी में से अगर आपको एक डुप्लीकेट चाहिए तो आप न्यू को सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर दे तो आप देख सकते हैं उसकी एक कॉपी जो आपकी सीट है उसकी कॉपी बन के यहाँ पे आ गई, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। वहां पर हमने सेकंड सीट को सेलेक्ट किया तो सेकंड सीट की यहाँ पे कॉपी आ गई। इसे क्लोज कर दें। यहाँ पे आप देखते हैं सीट वन की कॉपी आ गई तो हमने इसे क्लोज कर दिया तो सीट वन बचा है यहाँ पे। तो आप अगर दोबारा से चाहिए तो आप अंडू कर सकते हैं या फिर वहाँ पे राइट क्लिक करके एक नए सीट को इंसर्ट कर सकते हैं। तो हमने अंडू करके हमने सीट को वापस लिया है जिसे हमने डिलीट किया था। तो इस प्रकार से आप सीट की मदद से सीट के पोजीशन को मूव कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं, मैक्रो को लगा सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। अगला विकल्प डिलीट मैनुअल ब्रेक का है। क्या आप बता सकते हैं डिलीट मैनुअल ब्रेक का उपयोग क्यों करते हैं? डिलीट मैनुअल ब्रेक के द्वारा आप ब्रेक किए हुए रो और कॉलम को डिलीट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिलीट मैनुअल ब्रेक कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं डिलीट मैनुअल ब्रेक का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जो आपकी सीट है, जो एक्सेल जो स्प्रेडशीट की सीट है, उसके ऊपर सबसे पहले मैनुअल ब्रेक होना चाहिए। अगर आपने मैनुअल ब्रेक नहीं लगाया है तो डिलीट मैनुअल ब्रेक काम नहीं करेगा। सबसे पहले इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया। उसके बाद इस तरीके का आपको वीडियो में दिखाया जाएगा कि बॉक्स आया। फिर हमने यहाँ पे रो मैनुअल ब्रेक को इंसर्ट किया, हमने रो ब्रेक किया यहाँ पे, आप पेज प्रीव्यू में देख सकते हैं। इसे क्लोज कर दें यहाँ से। अभी आप यहाँ पे अब आपको यहाँ पे एक लाइन दिखाई दे रही होंगी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये रो मैनुअल ब्रेक है। इसे हमें डिलीट करना चाहते हैं। अगर इसे, इसे अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, इसके लिए आपको डिलीट मैनुअल ब्रेक का उपयोग करना है। इसके लिए एडिट मेन्यू पे क्लिक करें, डिलीट मैनुअल ब्रेक पे क्लिक करें। ये आप अभी देख सकते हैं कि ये अभी डिलीट नहीं हुआ क्योंकि हमने इसे सही से सिलेक्ट नहीं किया। इसको आप, आपको सही से सिलेक्ट करना होगा जहां से आपने अब लगाया। अभी भी देखें यहाँ पे हाईलाइट नहीं हो रहा है। हमने इसके यहाँ पे स्टार्टिंग में जो स्टार्टिंग पॉइंट है हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, जो लाइन है।
एडिट मेन्यू पे क्लिक किया, डिलीट मैनुअल ब्रेक। अब देख सकते हैं यहाँ पे रो ब्रेक अब हाईलाइट हो रहा है। तो हम रो ब्रेक पे जैसे ही क्लिक करेंगे, जो भी हमने यहाँ पे रो मैनुअल ब्रेक किया था वो ब्रेक रो यहाँ से हट जाएगी। फिर से इंसर्ट पे क्लिक करें, इस पर कॉलम को ब्रेक कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे कॉलम ब्रेक किया तो यहाँ पे एक ब्लू कलर की लाइन आ गई है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी इसको आपको डिलीट करना है तो इसको हम डिलीट मैनुअल ब्रेक की मदद से करेंगे। हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया तो ये भी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। हमने इस सेल को सेलेक्ट किया यहाँ पे सी वन को, अभी भी देखिए यहाँ पे हाईलाइट नहीं हो रहा है। सी वन सेल को हमने क्लिक किया, वहाँ पे डिलीट मैनुअल ब्रेक पे क्लिक किया, तो अब देख सकते हैं यहाँ पे कॉलम ब्रेक हाईलाइट हो रहा है। तो हमने जैसे कॉलम ब्रेक को सिलेक्ट किया तो आप देखते हैं जो हमने कॉलम ब्रेक को इंसर्ट किया था वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप डिलीट मैनुअल ब्रेक की मदद से आप रो ब्रेक को और कॉलम ब्रेक को आप हटा सकते हैं, उसे डिलीट कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको इंसर्ट मेन्यू में से रो और कॉलम को ब्रेक करना होगा। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने फाइल को क्लोज करें और सिस्टम को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने कुछ ऑप्शंस के बारे में सीखा, जैसे कि सेंड टेम्पलेट्स, पेस्ट स्पेशल, और इसके बाद आपने कुछ फॉर्मूलों के बारे में सीखा, जैसे कि days, week days, is leap year, days 360, days in month इत्यादि।